नमस्कार मित्रों, निर्वाचन के सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया के संबंध में बताने के लिए मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। निर्वाचन जो है वो विभिन्न चरणों में हमारे राज्य में और भारत निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार होते हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण चरण जो निर्वाचन का होता है वो है नामांकन पत्रों की प्राप्ति और उसका दाखिला। तो नामांकन पत्रों की प्राप्ति जो है वो पूरा वैधानिक प्रक्रिया है उसकी, और वो प्रक्रिया जो है उसमें कोई गलती की गुंजाइश नहीं होती। इसलिए हमको उस प्रक्रिया के बारे में पूरी तरीके से समझना होगा और उस प्रक्रिया में कोई गलती ना हो इसको सुनिश्चित करना होगा। सबसे पहले जो स्टेक होल्डर्स हैं, जिनको हम लोग बोलते हैं कि एक, एक शासन का पक्ष है, रिटर्निंग ऑफिसर का, आयोग का पक्ष है, और दूसरा पक्ष है राजनीतिक दलों का और उन अभ्यर्थियों का जो चुनाव लड़ते हैं। तो सबसे पहले हमको करना ये चाहिए कि अभ्यर्थियों के लिए एक फैसिलिटेशन सेंटर हमको खोलना चाहिए, जिसमें उनको हम इलेक्टोरल रोल, सिक्योरिटी डिपॉजिट और जो अनपढ़ या अशिक्षित प्रस्तावक अभ्यर्थी होते हैं उनके अंगूठे निशान को सत्यापित करने के लिए किसी अधिकारी की नियुक्ति। बहुत सारे रेफरेंस मटेरियल हैं जिसमें हमको ध्यान देना चाहिए, स्पेशली लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, निर्वाचन का संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ, भारत का संविधान और सिंबल अलॉटमेंट ऑर्डर 1968, जिसके बारे में हमको पता होना चाहिए। सर्वप्रथम नामांकन प्रारंभ होता है जिस डेट पे नोटिफिकेशन होता है राज्य के राज्यपाल का, धारा 15 के तहत राज्य के राज्यपाल एक नोटिफिकेशन जारी करते हैं स्टेट के गजट में, और वो आह्वान करते हैं जन स्टेट की जनता से कि वो नए विधानसभा का गठन करें। उसके साथ ही साथ निर्वाचन आयोग एक अधिसूचना प्रकाशित करती है धारा 30 में, जिसमें पूरे निर्वाचन के कार्यक्रम का विवरण होता है। जिस दिन ये सारी कार्यवाही होती है उस दिन से नामांकन दाखिला प्रारंभ हो जाता है, लेकिन इसके पहले रिटर्निंग ऑफिसर्स जो होते हैं उनको एक पब्लिक नोटिस, जिसको हम लोक सूचना कहते हैं, उसको जारी करना होता है। उसके लिए एक प्रारूप है, प्रारूप एक निर्वाचन के संचालन नियम तीन में, उस प्रारूप के आधार पर उस प्रारूप का प्रकाशन उनके द्वारा अपने नोटिस बोर्ड पर और विभिन्न पंचायत एवं जनपद पंचायतों में करना अनिवार्य है। ये प्रारूप हिंदी और इंग्लिश दोनों में तैयार किए जाएंगे। जो नामांकन का प्रारूप है वो विधानसभा के लिए दो ख है, ये निर्धारित प्रारूप है, इसका भी वैधानिक महत्व है। ये प्रारूप जो है समय समय पर संशोधन हुआ है। आ, नामांकन के प्रारूप के साथ एक प्रारूप 26 होता है जिसमें शपथ पत्र कैंडिडेट फाइल करता है, जो कैंडिडेट के आपराधिक पूर्व वृत्त, उसके संपत्ति, उसकी देनदारी और उसके Social media account, email account, सबका उसमें विवरण होता है। निर्वाचन दाखिले के लिए यदि कोई मान्यता प्राप्त दल का कोई व्यक्ति है या अभ्यर्थी है तो उसको सिर्फ एक ही प्रस्तावक की आवश्यकता है। यदि गैर मान्यता प्राप्त या स्वतंत्र कोई अभ्यर्थी है तो उसको दस प्रस्तावक की आवश्यकता होगी। निर्वाचन लड़ने के लिए जो नामांकन का प्रारूप है, दो खा, उसके दो भाग हैं, शुरुआती दो भाग हैं, भाग एक और भाग दो। मान्यता प्राप्त दल के जो लोग अभ्यर्थी हैं वो भाग एक में अपना नामांकन भरते हैं और गैर मान्यता प्राप्त एवं स्वतंत्र अभ्यर्थी जो हैं भाग दो का हिस्सा भरते हैं। नामांकन हमेशा व्यक्तिशः अभ्यर्थी को या उसके प्रस्तावक के द्वारा 11 से 3 बजे निर्धारित दिवस पर जो वर्किंग डे हो उस पर उसको दाखिल करना होता है। अंतिम दिन जो नामांकन का होता है ढाई बजे के बाद आपको लगातार ये घोषणा करनी है कि समय समाप्ति की ओर है और तीन बजे के पूर्व जितने लोग आपके कमरे में आ जाते हैं उनको आपको उनसे नामांकन प्राप्त करना है। अधिकतम अभ्यर्थी जो है वो अधिकतम चार सेट नॉमिनेशन पेपर के फाइल कर सकता है और वो अधिकतम दो विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ सकता है। नामांकन की नंबरिंग करनी है रिटर्निंग ऑफिसर को। नंबरिंग करने के बाद उसको ये लिखना पड़ेगा कि नामांकन फॉर्म में कि उसको ये नामांकन किसके द्वारा कितने बजे किस समय पर किस स्थान पर प्रस्तुत किया गया, इसकी सूचना अभ्यर्थियों को देनी है। एक बात और महत्वपूर्ण है, नामांकन जमा करने के पूर्व अभ्यर्थी का ये दायित्व होगा कि वो जमानत राशि जो अनारक्षित सीट्स के लिए और अनारक्षित वर्ग के लिए दस हज़ार रुपये है और आरक्षित सीट और आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए पाँच हज़ार रुपये है, वो जमा करना होगा। नामांकन की प्रारंभिक जांच बहुत महत्वपूर्ण है। नाम इलेक्शन लड़ने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो कोई भी अभ्यर्थी जो चुनाव लड़ना चाहता है उसको राज्य की किसी भी विधानसभा क्षेत्र से मतदाता होना चाहिए। यदि मतदाता सूची में वो उसी विधानसभा क्षेत्र का मतदाता है जिससे वो कॉन्टेस्ट कर रहा है तो उसको मतदाता सूची के प्रति की आवश्यकता नहीं है, लेकिन यदि वो दूसरे विधानसभा क्षेत्र का मतदाता है और वो चुनाव लड़ रहा है तो उसको एक अपनी सर्टिफाइड कॉपी इलेक्टोरल रोल की देनी होगी। जो अभ्यर्थी किसी दल से लड़ रहे हैं, चाहे वो मान्यता प्राप्त हो या गैर मान्यता प्राप्त, उनको फॉर्म ए और बी में दल का फॉर्म ए और बी प्राप्त करना होगा। फॉर्म ए और बी जमा करने के लिए निश्चित समय नामांकन के अंतिम दिवस तीन बजे तक है। हर एक अभ्यर्थी को नामांकन पेपर के साथ एक दिन पहले खुला हुआ एक नया बैंक अकाउंट की सूचना भी देनी होगी। ये बैंक अकाउंट किसी भी बैंक में खोला जा सकता है और ये सेविंग या करंट किसी भी तरह का हो सकता है। पिछले कुछ निर्वाचन से आयोग ने ये निर्देश दिए हैं कि जो अभ्यर्थी है उनके फ़ोटोग्राफ्स भी अब बैलेट पेपर पे प्रिंट होती है, तो अभ्यर्थी अपनी एक फ़ोटोग्राफ जो रिसेंटली पिछले तीन महीने की हो वह भी देगा।
प्रथमतः जो आपको प्रारंभिक जांच नामांकन पत्र की करनी है, उसमें आपको कैंडिडेट का सिग्नेचर, उसके द्वारा सिंबल कौन सा मांगा गया है, उसकी, उसका नाम, उसकी जाति, उसकी उम्र, ये सारी चीज़ें, ये क्योंकि ये आवश्यक है कि एक अभ्यर्थी को चुनाव लड़ने के लिए 25 साल का होना चाहिए। जो कट ऑफ डेट है, जो क्वालिफिकेशन के लिए है, वो डेट ऑफ स्क्रूटनी है, जिस दिन आप नामांकन पत्रों की समीक्षा करते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है कि वो 25 साल डेट ऑफ स्क्रूटनी पे पूरा हो जाए। यदि किसी अभ्यर्थी ने अपने नामांकन पत्र में ये डिक्लेयर किया है कि वह उसका कोई आपराधिक पूर्ववृत्त रहा है, तो उसको उस क्रिमिनल एंटीसीडेंट को अलग-अलग अवसरों पे तीन बार पब्लिश करना होगा। लेकिन रिटर्निंग ऑफिसर की ये जिम्मेदारी है कि वो उसको इसकी सूचना फॉर्मेट सी थ्री में देगा। ऐसे दल जिन लोगों ने ऐसे अभ्यर्थियों को टिकट दिया है, उनको भी समय-समय पर अपने दल के वेबसाइट पर और समाचार पत्र और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इसका निर्धारित प्रारूप में प्रकाशन करना होगा। यदि नामांकन दाखिले के समय उसके नामांकन पत्र में कोई कमी है तो उसको तत्काल रिटर्निंग ऑफिसर को नोटिस दे देना चाहिए। नामांकन के पूरे प्रक्रिया की रिकॉर्डिंग अंतिम दिन दो बजे से लेके कार्य समाप्ति तक लगातार होगी, इसमें कोई व्यवधान नहीं होना चाहिए। नामांकन दाखिले के बाद हर एक कैंडिडेट को संविधान के प्रति एक शपथ लेनी होगी। ये से नामांकन दाखिले के बाद ही ली जा सकती है, इसलिए आप इसको ध्यान रखेंगे। और नामांकन दाखिले के बाद जब वो शपथ लेता होगा तो उसकी भी वीडियो रिकॉर्डिंग आपको करनी है। शपथ लेने के बाद शपथ की पावती भी उनको देनी है। यदि फॉर्म ए बी कोई ला के देता है तो उसकी उसकी पावती देनी है आपको उस दल की। फॉर्म ए बी ओरिजिनल में ही होने चाहिए, इसमें कोई carbon copy, photo copy, email या व्हाट्सएप से प्राप्त पीडीएफ ये स्वीकार्य नहीं होगा। प्रतिदिन प्राप्त नामांकनों को आपको एक सूचीबद्ध करके एक नोटिस ऑफ नॉमिनेशंस होता है, उसको फॉर्म थ्री ए में उसको पब्लिश करना होगा। अंतिम दिन तक जितने नामांकन आ गए हैं उसकी एक समेकित सूची बनेगी जिसको आपको मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय को भेजना होगा। नेक्स्ट डे जब नामांकनों की आप समीक्षा करेंगे तो समीक्षा के उपरांत आपको जिनके नामांकन स्वीकार किए गए हैं उनके, उनकी सूची प्रारूप चार में प्रकाशित करनी होगी। जैसे ही समीक्षा संपूर्ण होगी, आप कोई भी अभ्यर्थी अपना नाम वापस ले सकता है। नाम वापस लेने के लिए अभ्यर्थी या उसका प्रस्तावक या उसका निर्वाचन अभिकर्ता जो अभ्यर्थी के द्वारा लिखित रूप में अधिकृत किया गया है वो आवेदन प्रस्तुत कर सकता है। इस आवेदन का प्रारूप पाँच होगा। प्रत्येक आवेदन की पावती जो है वो अभ्यर्थियों को दी जाएगी जिसने उसको प्रस्तुत किया है। इसके अलावा जिस दिन अंतिम दिन होगा नाम वापसी का, उसका प्रकाशन प्रारूप छः में जिन लोगों ने नाम वापस लिए हैं उनकी सूची का प्रकाशन किया जाए। नाम वापसी के तत्काल बाद प्रतीक चिन्हों के आवंटन की कार्यवाही होगी। Thank you, धन्यवाद।